आइए अब हम लोग जानते हैं परपोषण के बारे में। देखिए, पोषण जो हमने बताया था कि दो प्रकार का, तो उसमें पहला प्रकार हम लोग पढ़ चुके थे कि स्वपोषण क्या होता है। स्वपोषण के बारे में हम लोग बहुत डिटेल से पढ़ चुके थे। अब बारी है दूसरा उसका पार्ट, यानी परपोषण किसे कहते हैं, इसके बारे में जानते हैं। देखिए, स्वपोषण में आप लोग जानते थे कि स्वपोषण क्या होता है, तो हमने कहा कि जो ऐसा पोषण जिसमें कोई जीव अपना भोजन स्वयं बनाता हो या अपना पोषण स्वयं करता हो। सेम इसका उल्टा कीजिए कि परपोषण किसे कहते हैं। तो देखिए, वैसा पोषण जिसमें कोई जीव अपने भोजन के लिए किसी दूसरे जीव पर निर्भर रहे, उसे हम लोग परपोषण के नाम से जानते हैं। जैसे अगर हम लोग उदाहरण दें, जैसे हम हैं, हम ही लोग मानव जाति हैं, हम लोग देखिए भोजन के लिए हम लोग दूसरे जीव पर निर्भर हैं। देखिए, फल उल के लिए पेड़ पौधे पे, मांस के लिए जानवर पे, मछली, ये सब जितना भी हम लोग भोजन करते हैं वो सब किसी ना किसी दूसरे जीव से प्राप्त करते हैं और तब हम लोग का पोषण होता है। तो हम लोग में जो पोषण की प्रक्रिया होगी वो कौन सी प्रक्रिया होगी, तो याद रखिएगा परपोषण, यानी जिसमें पोषण के लिए कोई जीव क्या करे, दूसरे जीव पर निर्भर रहे, उसे हम लोग परपोषण के नाम से जानते हैं। और वैसे जीव जो अपना पोषण पर पोषण के द्वारा करते हैं उसको याद रखिएगा परपोषी के नाम से जानते हैं। क्या कहलाता है वो? परपोषी। जैसे मान लीजिए हमने क्या बताया कि मनुष्य, मनुष्य जो है अपना पोषण जो है करने के लिए क्या होता है, या भोजन के लिए दूसरे जीव पर निर्भर रहता है। तो इसका जो पोषण की प्रक्रिया होगी वो पोषण की प्रक्रिया कहलाएगी कौन सा? परपोषण। और मनुष्य जो होगा वो क्या कहलाएगा? परपोषी कहलाएगा। यानी जो जीव अपना पोषण परपोषण के द्वारा करते हैं उसको हम लोग परपोषी के नाम से जानते हैं। परपोषण जो होता है उसको हम लोग क्या करते हैं, तीन भाग में बांट देते हैं। याद रखिएगा, परपोषण को कितने भाग में? तीन भाग में हम लोग बांट के अध्ययन करते हैं। सबसे पहला जो आता है हम लोग का आता है कौन सा, तो मृतजीवी पोषण। अब देखिए, मृतजीवी पोषण नाम से भी आपको कुछ अंदाजा लग रहा होगा। मृतजीवी पोषण का मतलब समझिएगा, वैसा पोषण जिसमें कोई जीव अपना भोजन मरे हुए जीव जंतु या पेड़ पौधों से प्राप्त करे और उसके बाद उसकी पोषण की प्रक्रिया हो, तो उसे मृतजीवी पोषण कहते हैं। यानी अपना भोजन जो है, सीधे सीधे अपने एकदम आसान लैंग्वेज में समझिए, अपना भोजन मरे हुए जीव जंतु से अगर वो प्राप्त करता है तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, मृतजीवी पोषण के नाम से। यानी वो जो जीव जो पोषण की प्रक्रिया करता है उस प्रक्रिया को क्या कहेंगे, मृतजीवी पोषण कहेंगे।
अब इसमें देखिए क्या होगा, अब जितना भी आपको बैक्टीरिया होता है, ये सब जितने भी आते हैं, कवक हो गया, ये फंगस हो गए, कवक, फंगस, बैक्टीरिया, ये जितने भी होते हैं वो सब मृतजीवी पोषण कहलाते हैं। मृतजीवी पोषण के अंतर्गत आते हैं, यानी इनका पोषण की प्रक्रिया कैसे, जरा समझिएगा, कैसे आप समझिएगा। जैसे देखिए, अगर आपके मोहल्ला में अगर गाय भैंस अगर ये मर जाए या कुत्ता मर जाए, थोड़ा देर के लिए समझिए कुत्ते मर जाए, अच्छा कुत्ता मर जाता है तो उसको हम लोग ले जाते हैं और ले जाके कहीं पे फेंक देते हैं। अच्छा, जब आप फेंक देते हैं तो कुछ दिन के बाद से जब जाते हैं तो आपको बदबू आती है। आप हम लोग उधर से गुजरते हैं तो नाक को दाबते कहते बहुत बदबू आ रही है। बदबू इसलिए आती है, अगर ध्यान से नजर चला जाए तो देखिएगा उसमें क्या होता है, उसका जो शरीर होता है वो फैल जाता है और फैलता है, और यानी कहने का मतलब फैलने का मतलब फूल जाता है, और फूलने के बाद से क्या होता है, उसमें आपको कीड़ा नजर आएंगे, यानी छोटे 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 बैक्टीरिया नजर आएंगे। वो क्या करते हैं कि वो मरे हुए जीव के शरीर को तोड़ते हैं, उसको कार्बनिक के रूप में क्या करते हैं, पूरा उसको तोड़ देते हैं, यानी उसको तरल रूप में चेंज कर देते हैं तोड़ तोड़ के, और उस तरल रूप को वो भोजन के रूप में क्या करते हैं, ग्रहण करने का काम कर जाते हैं। तो जब दो चार दिन के बाद जाएगा तो बदबू आएगा, फिर देखिएगा कि बहुत सारा उसमें कीड़ा पड़ा है, फिर कुछ दिन के बाद जाइएगा तो पता चलेगा कि कुत्ता क्या हो गया, वहां से गायब है, और वहां पे थोड़ा बहुत हड्डी बचा हुआ है। कुछ दिन के बाद जाइएगा तो भी सब क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। अच्छा जरा समझिए, वो जितने भी बैक्टीरिया थे वो मरे हुए जीव से अपना क्या किए, पोषण का काम कर लिए, तो उनका तो पोषण का काम हो गया, लेकिन हमारे लिए भी तो फायदा का काम हुआ। फायदा इसलिए हुआ, अगर वो बैक्टीरिया नहीं होते और वो अपने पोषण का काम नहीं करते तो वो कुत्ता वहीं पे पड़ा रहता। आने वाले दिन में मान लीजिए पांच करता, दस मरता, सब हम ले जाके फेंकते जाते फेंकते जाते, वैसे ही क्या होता, जानवरों की ढेर लग जाती और हमारा पूरा का पूरा वातावरण प्रदूषित हो जाता। इसका मतलब कि हमारे वातावरण को साफ सुथरा रखने में ये हमारे लिए मददगार है। ये अगर रहेंगे तो हमारा वातावरण क्या रहेगा, साफ सुथरा बना रहेगा। यानी अपना पोषण तो ये करते हैं, साथ ही साथ हमारे वातावरण को साफ सुथरा रखने में भी हमारी मदद करते हैं। इसीलिए याद रखिएगा, इनको अपघटक के भी नाम से जाना जाता है। इसलिए इनको क्या कहा जाता है, अपघटक भी कहा जाता है, क्योंकि ये क्या करते हैं, सड़ाकर गलाकर या वातावरण को साफ सुथरा या अपघटित करके हमारे वातावरण को साफ सुथरा रखने में हमारी मदद करते हैं। तो याद रखिएगा, परपोषण का जो पहला प्रकार था मृतजीवी पोषण, उसमें हमने आपको बताया कि पोषण की वैसी प्रक्रिया जिसमें कोई जीव मरे हुए जीव जंतु से अपना भोजन प्राप्त करे, उसे हम लोग मृतजीवी पोषण के नाम से जानते हैं, और जो जीव होगा उसको मृतजीवी कहा जाता है।
साथ ही साथ हमने कहा कि उस जीव को अपघटक के भी नाम से जानते हैं, क्योंकि ये हमारा वातावरण, जो वातावरण होता है, इसको साफ सुथरा रखने में हमारी मदद करते हैं। तो ये था आपका पहला प्रकार। आइए अब जानते हैं मृतजीवी पोषण के बाद से दूसरे पार्ट को, यानी परजीवी पोषण क्या होता है। परजीवी पोषण क्या होता है तो उसका पहले परिभाषा जाना, जरा ध्यान से सुनिएगा। पोषण की वैसी प्रक्रिया जिसमें कोई जीव किसी दूसरे जीव के संपर्क में अस्थायी रूप से या अस्थायी रूप से रहकर अपना पोषण करे, तो ऐसी पोषण की प्रक्रिया जो है वो परजीवी पोषण कहलाती है। हमने दो वर्ड कहा, उस दोनों वर्ड को पहले समझते हैं। हमने कहा कि अस्थायी रूप से रहे या अस्थायी रूप से रहे। ध्यान समझिएगा, हमने क्या कहा कि कोई जीव किसी दूसरे जीव के संपर्क में अस्थायी रूप से रह के या अस्थायी रूप से रहकर अपना पोषण का काम कर ले, तो वैसा पोषण की जो प्रक्रिया होगी वो परजीवी पोषण के नाम से जाना जाएगा। इसका उदाहरण समझिए। जैसे मान लीजिए कि हम मनुष्य का ही हम उदाहरण लेते हैं, आइए हम ये अपना ही उदाहरण ले लेते हैं। अच्छा जरा ध्यान से समझिए, हमारे माथा में अगर मान लीजिए कि जू है, अगर हमारे माथा में जू है तो देखिए हम जहां जाएंगे वहां वो हमारे साथ ही साथ जाएगा, माने अस्थायी रूप से हमारे शरीर में वो है। उसको जब क्या होता है, भूख लगेगा, आएगा, धीरे से काटेगा, खून चूसेगा, उसका कहेगा जाओ जी काम हो गया। यानी हमारे सर में ही उपलब्ध है, बाल में ही उपलब्ध है, आ रहा है, खून चूस रहा है, पोषण का काम कर रहा है, उसका काम खत्म हो गया। यानी कहने का मतलब है कि ये जीव हमारे शरीर में अस्थायी रूप से रहकर अपना पोषण कर रहा है। लेकिन वही अगर हम मान लीजिए रात में सोने जाते हैं और बेड पर सोए और खटमल निकल के आया, और खटमल निकल के आया और काटा, खून चूसा और फिर धीरे से निकल के बेड में घुस गया। जरा समझिए, वो जो जीव था वो हमारे शरीर में क्या था, अस्थायी रूप से आया, माने आया अपना पोषण के लिए खून चूसा और फिर चला गया। यानी कोई जीव जो था, देखिए एक जीव अस्थायी रूप से रहा और एक अस्थायी रूप से आके और अपना पोषण का काम करके चला गया। तो ये जो दोनों का पोषण का प्रक्रिया कहलाएगा ना, वो पोषण की प्रक्रिया क्या कहलाएगी, परजीवी पोषण के नाम से जाना जाएगा।
क्लियर? अब देखिए यहां पे क्या होगा, दोनों जीव यानी एक जो जीव शरीर में अपना रख रहा है, जैसे हम, हमने क्या कहा, तो हम मान लीजिए कि हमारे माथा में जू है तो हम उसको रखे हैं यानी पोस रहे हैं, तो हम लोग कहलाएंगे पोसी। याद रखिएगा हम लोग क्या कहलाएंगे, पोसी कहलाएंगे। लेकिन वो जो जीव है खटमल है वो कहलाएगा परजीवी। वो क्या कहलाएगा, परजीवी कहलाएगा। क्लियर? ऐसे ही एक और एग्जाम्पल, जैसे भैंस होती है तो भैंस में देखिएगा क्या होता है, छोटा छोटा ऐंठ, जिसको ऐंठी या कुछ कहा जाता है, छोटा छोटा जीव जो होता है उसके शरीर में देखिए रहता है, वो अस्थायी रूप से रह के उसका क्या करता है, खून चूसते रहता है। तो वो पोषण का प्रक्रिया कर रहा है, कैसे, अस्थायी रूप से रह के। तो वो जो क्या होगा, जो छोटा छोटा जीव है वो किस नाम से जाना जाएगा, परजीवी के नाम से। और जो भैंस होगी वो हमारी क्या कहलाएगी, पोसी कहलाएगी। यानी जिसके शरीर में रहेगा, सीधे सीधे समझिए, उसको पोसी कहेंगे, और जो रहता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, परजीवी कहते हैं। तो ये दूसरा प्रकार भी हम लोग समझ गए हैं, परजीवी पोषण क्या होता है। आइए अब तीसरा जानते हैं। तीसरा प्रकार जो हम लोग का है वो है प्राणी संपोषण। प्राणी संपोषण क्या होता है जरा समझिएगा। पोषण की वैसी प्रक्रिया जिसमें कोई जीव जंतुओं के जैसा ठोस या तरल रूप में भोजन ग्रहण करे, तो ऐसी प्रक्रिया को या ऐसी पोषण की प्रक्रिया को हम लोग प्राणी संपोषण के नाम से जानते हैं। इसमें सबसे महत्वपूर्ण एग्जाम्पल अगर हम लोग बात करें तो वो मनुष्य होगा। देखिए हम लोग जंतुओं के जैसा भोजन ग्रहण करते हैं और साथ ही साथ ठोस रूप में और तरल रूप में, याद रखिएगा ठोस और तरल दोनों रूप में और जंतुओं के जैसा हम लोग भोजन ग्रहण करते हैं, तो हम लोग का पोषण जो है वो पोषण की प्रक्रिया क्या कहलाएगी, तो याद रखिएगा प्राणी संपोषण कहलाएगा। और हम लोग यानी जो जीव होंगे उसको किस नाम से जाना जाएगा, तो उस जीव को याद रखिएगा हम लोग कहेंगे प्राणी संभोजी। क्या कहेंगे उसको, प्राणी संभोजी कहेंगे। तो एक बार और सुनिएगा, तीसरा प्रकार हमने क्या बताया, प्राणी संपोषी पोषण क्या है, तो पोषण की वैसी प्रक्रिया जिसमें कोई जीव भोजन ठोस या तरल रूप में जंतुओं के जैसा ग्रहण करे, तो वैसे पोषण की प्रक्रिया को हम लोग प्राणी संपोषण के नाम से जानते हैं और उस जीव को प्राणी संभोजी के नाम से जाना जाता है। उदाहरण हमने क्या दिया है, मनुष्य हो गया, कुत्ता हो गया।
बहुत सारे एग्जाम्पल, ये सब जितने एग्जाम्पल होंगे वो किसके हो जाएंगे? प्राणी संपोषण का होगा। तो अब आपके दिमाग में आएगा कि थोड़ा देर पहले तो आपने सर बताया कि मनुष्य जो है वो परपोषण करता है, तो फिर ये प्राणी संपोषण कैसे? तो याद रखिएगा चूंकि परपोषण का ही प्रकार है क्या? प्राणी संपोषण। तो अगर कोई पूछता है कि मनुष्य में पोषण की कौन सी प्रक्रिया होती है, तो आप ये भी बताइएगा, देखिए परपोषण कहिएगा तो वो फिर से क्वेश्चन कर देगा परपोषण में कौन सा, तो इसलिए डायरेक्ट उसको आंसर दीजिएगा प्राणी संपोषण, बस उसका क्या होगा, आगे का सवाल बंद हो जाएगा। तो एक्यूरेट आंसर क्या होगा? प्राणी संपोषण, क्योंकि ये किसका प्रकार है? परपोषण का प्रकार होता है।